इस अफ़ते चूज़े को 21 तारी को सुबह बंदलगुड़ा में इसमय कॉलेज के पास लेयाओट में एक लाश मिली थी इसको इनफोर्मेशन आते हैं इसको मॉडर केस रिजिस्टर करके तेकिकात शुरू की इसमें जो आदमी मर गया उसका नाम है आसिफ वो तपचा पुत्रा अरिया का रहने वाला है आटो चलाता और इसमें आये कि ये आसिफ और ये वन जो है शेक इसमाईल एलियास आदिल दोनों की पुरानी दोस्ति है आज कल इसमें तोड़े जैगड़े हुए है पिछले मैना आदिल जेल जाके वापस आया उस दिन से इसको सता रहे आसिफ सब लोग के सामने बोलना कि ये एक खुनी का अदमी है ये पुरा एरिया में जो जैसे गंदे बाते कहे कि उसको सता रहे बहुत दिन से उसको गुसा आदिल को इसको कैसा ही उसको सबक सिखाने का उसका इडिया है इसके वास्ते मंडे काम को आदिल आसिफ को बुलाए पीने के लिए और उनके दोस्ता तीन और दोस्ता भी उनको बुलाए और मंडे लेट नाइट चूजदे एरली आवर्स में सब लोग पार्दिवाड़ा में आए वहाँ दारुप ये दारुप बिने के बाद उनके बीच में जगड़ा शुरू हो गया उसी टाइम पर आदिल ने पहले आसिफ ने आदिल को हाथ से मारा जो अदमी जो मर गया वो ये वन को पहले मारा हाथ से मारा उसके बाद ये आदिल ये वन आसिफ को चाकू से मारा और वही गिर गया वह आशिफ वही गिर गया और आदिल और ताज उद्दीन ये टू ताज उद्दीन दोनों इसी के आटों में बिटाके आशिफ के आटों में जो मरने वाला है उसी के आटों में इसको बिटाके पहाड़ी शरीफ लेके जा रहे थे पहाड़ी शरीफ में आदि के टाइम पे उसको फिर होश में आ गया आसिफ होश में आके फिर उसको गाली देने लगा उस टाइम पे यह लोग उसको डेवर्ट करके यहां बंदल गुड़े में इस्लामिया कॉलेज की तरफ कॉलेज के पीछे जो लेयोटे वहाँ लेके गे और वहाँ फिर से चाकू से मारे और वहीं चोड़ का आगे वहीं उतका इंतकाल भी हो गया और इस केस में पांचों को ये वन शेक इसमा ले लिया सादिल के टू ताजुदीन महमद ताजुदीन एत्री शेक उस्मान एफ़ोर महमद साहिल और एफ़ाई महमद रेहान चारों को योसफएन दर्गा के पास गिरफतार के इसके अलावा एक आटो जिसमें पूरे लोग बाग गए एक चाकू जिसे मारे तीन मॉबाइल फोर्म और एक होंडा एक्टिवाफ बाइक जो एत्री एफ़ोर एफ़ाई ये तीनों लोग है और ये जो मरने वाला है आसिफ इसके उपर लंगरहस पहड़ी शरीफ और आसिफ नगर में तीन केसा हैं और A1 शेक किस्माल एलियास आदिल इसमें रावड़ी शीटर है लंगरहस का इसके उपर अभी तक 11 केस हैं गाजंदरनागर, पाड़ी शरीफ, आसिफनागर, लंगर हाउस और माधापूर में इनके उपर केस हैं और इनके उपर पहले भी इसके उपर पीडियाक के प्रोसीजर्स चालू हुए लेकिन लेगल प्रोप्लम्स के जरिये उनका आगे नहीं चल सका, अभी फिर से इनके पर पीडियाक लगाएंगे और इस पर डेफिनेटली बिकार यह मडर केस हैं तो डेफिनेटली इस पर पीडियाक में भी लग जाएगे यहां तक आ गए पहले यह आदमी जो मर गया अशिप जय उसका इदेफिकेस्टन हुआ इदेफिकेस्टन हमारी Crime Team ने की और वहां उनके जाके मिलने से उसने है उसकी मदर ने बोली कि उस्मान एक आदमी है वो प्राथ को उसको लेके गया बोलके बोली तो उस्मान को ट्रैक की उस्मान के जरे पुरी चार लोगों आगे और उन पर पुरा कान भी बाहर है